Operation Narcos के तहत कार्रवाई करते हुए दिनांक चौदह अप्रैल को मंडल N D P S task team एवं सी बी आई गोंदिया द्वारा संयुक्त चेकिंग के दौरान करीब इकतीस किलोग्राम कीमत तीन लाख बारह हजार सात सौ बीस रुपए का गांजा जब्त किया गया। इस संदर्भ में पुलिस द्वारा आगे की जांच जारी है। मिली जानकारी के अनुसार चौदह अप्रैल को ऑपरेशन नार्कोस के तहत वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त के आदेशानुसार गठित टीम के S I Mayank Mishra, R P F Gondia बल सदस्यों के साथ एवं S I C B I G and team के साथ गाड़ी संख्या एक दो आठ शून्य में दुर्ग से नागपुर के मध्य गांजा की चेकिंग कर रहे थे। गहन चेकिंग के दौरान उक्त गाड़ी के एस नाइन कोच के दोनों टॉयलेट की छत के ऊपर छुपाकर सघन सेलो टैपिंग किया हुआ पंद्रह पैकेट गांजा जैसा पदार्थ मिला। उक्त के संबंध में मौजूद सभी यात्रियों से पूछताछ की गई, लेकिन किसी का मालिकाना हक अथवा जानकारी में नहीं होना पाया गया। उक्त लावारिस सभी पैकेटों को गोंदिया स्टेशन आने पर प्रभारी निरीक्षक गोंदिया की उपस्थिति में सभी पैकेटों की प्रॉपर रिकॉर्डिंग करते हुए नायब तहसीलदार की मौजूदगी में रेसुब पोस्ट गोंदिया लाया गया। एन डी पी एस act के तहत उचित कार्यवाही कर अग्रिम कानूनी कार्यवाही हेतु जी आर पी गोंदिया को सुपुर्द किया गया है, जहां जी आर पी गोंदिया द्वारा एन डी पी एस act के तहत मामला पंजीबद्ध कर अग्रिम जांच में लिया गया है।
दिनांक तेरह चार दो हज़ार बाईस को train number one two eight zero seven Samta express जो विशाखापट्टनम से नई दिल्ली तक जाती है, रात को जीरो जीरो चालीस के समथिंग वो नागपुर रेलवे स्टेशन पर आने के बाद मुख्यालय के निर्देशानुसार गाड़ी को चेक करवाया गया। चेक करते समय ड्यूटी स्टाफ जितेंद्र कुमार ने जनरल कोच डी फाइव को चेक किया, जिसके चेक करने के दौरान बाथरूम में कुछ गांजे जैसी महक आने के बाद चेक करने पर कुछ पाया नहीं, तो उसने प्लाई को चेक किया तो प्लाई में उसको कुछ गांजे के पैकेट छुपे हुए नजर आए। इसलिए उसको ट्रेन भी ज़्यादा डिले ना हो इस कारण से उसको सीलमैन की मदद से प्लाई में से निकाल कर प्लेटफॉर्म पर नीचे उतारा गया और जनरल कोच में बैठे हुए यात्रियों से पूछताछ की गई कि किस आरोपी के बारे में पूछताछ की गई, लेकिन उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई, इसलिए गांजा को उतारा गया। उतारा गया कुछ गांजे, कुल गांजे के पांच पैकेट, जिसमें टोटल वजन दस के जी के ऊपर है और जिसका अंदाजन कीमत एक लाख अठारह हज़ार के समथिंग है, जिसको अगली कार्रवाई हेतु जी आर पी को सुपुर्द किया गया है और मामला पंजीकृत करके आगे की जांच जारी है।
रोशन बोकड़े के साथ दिशा हटवार, VKB News के लिए।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, three sixty-five Gandhinagar, L A D College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.